Hello guys, welcome to my channel Vidya Raut. So guys, आज का vlog है बिदेश्वर धाम। आज मैं आई हूँ बिदेश्वर धाम, जो लोहना की तरफ पड़ता है। ये मेरी बहन है जो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी यहाँ जाने के लिए। अगर आप भी इसी तरीके से एक्साइटमेंट दिखाएंगे तो आपके साथ भी ये हो सकता है। अगर आप यहाँ जा रहे हैं तो बिल्कुल मेरी तरह सावधानी से जाएं, ज़्यादा एक्साइटेड होके जाएंगे तो इसमें फिसल के ही गिरेंगे। तो मैं एकदम ध्यान से जा रही थी क्योंकि वहाँ पे फिसलन की जगह थी, तो उधर हम फिसल भी सकते थे। यहाँ पे ज़्यादा हड़बड़ी ना दिखाएं, एकदम आराम से जाएं और आराम से ऊपर आ जाएं एकदम। आपको मैं उसी नदी के साइड का व्यू दिखा रही हूँ, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे कमल के फूल काफ़ी सारे खिल रखे थे, ये देख सकते हैं आप, मैंने जूम करके दिखाया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको फूल वगैरह मिल रहे थे। और ये बिदेश्वर मंदिर के एंटर करने का गेट है, यहीं से हम एंटर करेंगे। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे सामान बिक रहा था काफ़ी सारा, और यहाँ पे जलेबियाँ वगैरह। हम जो यहाँ आए थे वो सैटरडे वाले दिन आए थे, संडे के दिन नहीं आए थे, क्योंकि संडे के दिन काफ़ी रश होता है, यहाँ पैर रखने की भी जगह नहीं होती, इसलिए मैंने सोचा सैटरडे के दिन ही चलते हैं यहाँ पे। ये आप देख सकते हैं, मंदिर में जाने से पहले यहाँ पे हम घंटी बजा रहे थे। अब हम मंदिर के अंदर एंटर कर रहे हैं, ये आप देख सकते हैं, ये मंदिर का गेट है। यहाँ पे आइए पधारिए। ये मंदिर बहुत बड़ा नहीं है, बट इस मंदिर की मान्यता वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ी है। यहाँ पे लोग शादियों के लिए आते हैं, मुंडन के लिए आते हैं, बहुत ज़्यादा मान्यता है वहाँ पे इस मंदिर की। दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं पूजा करने। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर ये संडे का ही दिन होता तो यहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं होती। ये काफ़ी पुराना मंदिर है।
ये आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत बड़ा पेड़ है और यहाँ पे भी छोटे-छोटे भगवान बना रखे थे। ये व्यू तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। यहाँ पे जो भगवान बने हुए थे पेड़ के सामने, इतने प्यारे प्यारे। और ये हैं नंदी भगवान। अगर आपने मेरी लास्ट पंचनाथ की वीडियो देखी हो तो आपने उसमें देखा ही होगा। साइड की तरफ एक कुआं भी बना था, ये आप देख सकते हैं कितना ही अच्छा लग रहा है ये कुआं। और सेफ्टी के लिए इस पे जाल भी लगा रखे थे ताकि कोई दुर्घटना ना हो। ये कुआं काफ़ी गहरा था, यहाँ से आप लोग जल भर सकते हैं। ये उसी पेड़ के दूसरी साइड सारे भगवान बने हुए थे, इतने बड़ी बड़ी मूर्तियां थी ये भी, और बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं जैसा कि। यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटे-छोटे शिवलिंग्स कितने प्यारे लग रहे हैं और ये नाग भी थे तो बहुत ही प्यारा लग रहे थे ये एकदम छोटे-छोटे से।
जैसा कि आपने मेरी पंचनाथ की वीडियो में देखा ही होगा, नंदी के कान में अपनी कोई भी विश बोलने से पूरी हो जाती है। तो यहाँ पे भी हमने अपनी विश बोली। तो अब हमारी पूजा पूरी होती है, अब हम बाहर की तरफ जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं शॉप्स वगैरह यहाँ पे। यहाँ पे आपको चूड़ी या जो भी चाहिए गले का, मतलब सब कुछ यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। काफ़ी अच्छी शॉप थी। अगर आप मंदिर घूमने आए तो यहाँ से कुछ ना कुछ ज़रूर लेके जाएं, ताकि हमारे पास वो एक याद के तौर पे रहे कि हम वहाँ गए थे और हम कुछ लेके आए हैं। यहाँ पे ये आप दिए देख सकते हैं, इतने प्यारे प्यारे दिए थे, इतने प्यारे शेप थे इनके। और यहाँ पे ये बिंदी वगैरह ये सब कुछ था। ये ले जाइए बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला। <laughs> सो, इसी के साथ आज का vlog ये यहीं पे एंड होता है। अगर आपको मेरा ये vlog अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।